आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, हमें दिया गया है इनमें से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है। नंबर एक दिया गया है हमें अंतर्दान, नंबर दो दिया गया है हमें षष्ठम, नंबर तीन पर है सहस्त्र, नंबर चार पर है अनुषंगिक। तो आओ देखते हैं इन चारों में से कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से बिल्कुल शुद्ध है। देखिए हम यहाँ लिख देते हैं वर्तनी की दृष्टि से, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द हमारे पास कौन सा होगा? यहाँ पर अंतर्दान होगा। अंतर्दान ये हमारे पास क्या होगा? बिल्कुल शुद्ध होगा। अगर बात करें कि नंबर एक हमारे पास अंतर्दान बिल्कुल शुद्ध है तो यही हमारा क्या होगा? आंसर होगा। तो बाकी तीन हमारे पास गलत क्यों हैं? तो इनके लिए भी हम लिख लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास नंबर एक पर दो पर लिखा है हमारे पास षष्ठम, नंबर तीन पर है हमारे पास सहस्त्र, नंबर चार पर है हमारे पास अनुसंगिक। तो देखिए ये तीनों तीनों हमारे पास क्या होंगे? अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द होंगे। अगर इनको शुद्ध वर्तनी वाला बनाना है तो किस प्रकार बनेगा? तो देखिए शुद्ध वर्तनी के लिए बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इनके लिए षष्ठम के अंदर मैं को हटा देंगे तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा? षष्ठ आ जाएगा। नंबर तीन पर बात करें, यहाँ पर सहस्त्र नहीं होता, यहाँ पर हमारे पास होता है सहस्त्र, जिसका मतलब होता है पूरा का पूरा सौ। बात करें नंबर चार पर अनुसंगिक, तो यहाँ पर अनुसंगिक ना होकर हमारे पास क्या होता है? आनुसंगिक होता है। तो ये क्या बन जाएगा हमारे पास? शुद्ध वर्तनी का शब्द बन जाएगा। तो इस प्रकार हमारे पास क्या है, ये तीनों शब्द आए हैं जो कि हमारे पास अशुद्ध से हमने शुद्ध बनाए हैं। और जो हमारे पास पहले से ही हमारे पास शुद्ध दिया हुआ था वह हमारे पास क्या था? अंतर्दान था, जो कि हमें दिया ऑप्शन नंबर एक के अंदर। तो option number one is the right answer. वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? अंतर्दान।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।